हम यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज देख रहे थे। सबसे पहला इसका थ्योरम 1 है कि अगर ए बी सी हमारे पास कोई से भी sets हैं तो वो इन कंडीशंस को फॉलो करती हैं। प्रॉपर्टी है कि अगर दो sets का intersection किया जाए तो intersection का मतलब होता है कॉमन, तो ए ए दोनों सेम है तो इसका मतलब intersection में हमने कॉमन देखना है, तो इसका मतलब ए वापस आ जाएगा। और अगर union लेना है तो जाहिर बात है ए ए दोनों ही सेम है तो union में हमारे पास ए आ जाएगा। और जब मैंने ए का intersection फाइव के साथ लिया तो मैंने दोनों में कॉमन देखना है, तो मुझे पता है कि फाइव तो खाली है, इसमें कुछ भी मौजूद नहीं है, तो जो ए सेट है उसमें जाहिर बात है खाली सेट तो मौजूद होगा, तो इसलिए दोनों में कॉमन क्या है, फाइव है। और जब union करना है तो union में मैंने हमेशा बड़ा वाला सेट लेना होता है जो कि ए है, और ये ए आ जाएगा। याद रखिएगा intersection में हमेशा छोटा देखना होता है और union में हमेशा बड़ा देखना होता है। नेक्स्ट में है कि अगर आपके पास ए intersection बी है तो वो हमेशा बी intersection ए के बराबर होता है। सिंपल वर्डिंग में आप इसे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ intersection भी कह सकते हैं, और सिमिलरली ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ union है, ठीक है। और ये बहुत अहम बात लिखी है, ये असल में काम आती है मोस्टली तो थ्योरम्स प्रूव करते हुए काम आ जाती है कि अगर हम किसी चीज को प्रूव करना चाह रहे हैं तो हम डायरेक्ट ये स्टेटमेंट लिख सकते हैं और अपने थ्योरम को प्रूव कर सकते हैं। स्पेशली ये टोपोलॉजी में काम आता है, आपने टोपोलॉजी पढ़ी होगी तो वहां पे हम थ्योरम्स को इसके अकॉर्डिंग प्रूव करते हैं। तो असल में यहाँ पर वो कहना ये चाहता है कि जब आप दो sets का intersection करते हो तो छोटा रिजल्ट आता है। अगर आपके पास ए बी सी कोई से भी दो sets हैं तो जब आप intersection करोगे, अगर आप इतनी सी चीज को देखो कि ए intersection बी हमेशा सबसेट होता है ए का, क्योंकि ए intersection बी से छोटा आंसर आता है, तो वो आंसर इतना छोटा होता है कि वो किसका सबसेट होता है, ए का सबसेट होता है, ठीक है। वो असल में यहाँ पे ये बात सिंपल कह रहा है। और दूसरा ये अगर मैं इस चीज को देखूं, इस वाली चीज को, तो union का आंसर हमेशा क्या होता है, बहुत बड़ा होता है, तो ए उस टाइम पे छोटा पड़ जाता है, तो इसलिए ए हमेशा सबसेट होता है ए union बी का। आप ए की जगह पर बी भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी है। नेक्स्ट में उसने हमें प्रॉपर्टी कुछ बताई है, ये कौन सी प्रॉपर्टी उसने बताई है, आप गौर से देखें तो ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी intersection की बताई गई है। वैसे ये हम ग्रुप थ्योरी में भी प्रॉपर्टीज ज़ाहिर बात है पढ़ेंगे, बट यहाँ पे थोड़ी सी intersection और union के हवाले से, वहां पर हम सिंपल ग्रुप के हवाले से, किसी बाइनरी ऑपरेशन के हवाले से प्रॉपर्टीज करेंगे। तो जब intersection की बात आती है तो ज़ाहिर बात है आपको पता है ब्रैकेट्स चेंज की जाती हैं। ब्रैकेट्स अगर दो यहाँ पे हों तो intersection की जो सेकंड कंडीशन होती है एसोसिएटिव की, उसमें फर्स्ट वाले में आ जाती हैं, और सिमिलरली union वाले केस में भी ऐसा हो जाता है।
नेक्स्ट में देखें, अगर आपके पास intersection और union दोनों का मिक्सअप आ रहा है तो होगा कुछ नहीं, ब्रैकेट सेम वैसे ही रहेंगी। और नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ की है। इसको डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को तो हम आगे बहुत पढ़ेंगे, रिंग थ्योरी में इसको यूज करेंगे। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में ये होता है कि अगर यहाँ पे कोई भी साइन हो आपको मसला नहीं होता, ठीक है, जमा माइनस हो कुछ भी हो सकता है, वो राइटर पे डिपेंड करता है कि वो क्या लिखता है। बट यहाँ पे वो union और intersection की बात कर रहा है, तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में ए को फिक्स किया जाता है, तो हमेशा आप लिखोगे ए union बी लिख दोगे सबसे पहले, फिर intersection का साइन लगाकर ए union सी लिख दोगे। तो देखें ए union सी आ गया, यानी सिंपल हमने अपनी टर्म को क्या कर दिया, स्प्लिट कर दिया। यहाँ पर इसने क्या किया, इन प्रॉपर्टीज को प्रूफ किया हुआ है, बट याद रखिएगा हमारे किसी प्रूफ से कंसर्न नहीं है, ठीक है। एमसीक्यूज में आपने खुद देखा होगा कोई प्रूफ से रिलेटेड चीज नहीं आती, कोई उसने ऐसी चीज नहीं पूछी हुई थी, सब कुछ उसने मतलब कंसेप्चुअल बिल्कुल पूछा हुआ था, और वो जो कंसेप्ट वाली बात थी वो क्वेश्चन से रिलेटेड थी, उसने वहां पे वैल्यूज दी हुई थी, क्वेश्चन यानी एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग था। तो आपको चीज की डेफिनेशन के अलावा आपको उसकी एग्जाम्पल भी बतानी चाहिए कि उसको कैसे रियल लाइफ प्रॉब्लम में सॉल्व किया जाता है और किस तरीके से हम उसको बाकी प्रॉब्लम्स के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट डी मॉर्गन लॉ है। डी मॉर्गन लॉ सबको पता है कि क्या होता है। अब जो हम बुक्स में पढ़ते हैं, छोटे क्लास के बच्चों की बुक्स में पढ़ते हैं डी मॉर्गन लॉ को, तो वहाँ पे सिंपल टर्म्स का क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट लिया हुआ होता है। जैसे ये लिखा हुआ है कि ए union बी का whole complement is equal to A का कम्प्लीमेंट फिर बी का कम्प्लीमेंट। डी मॉर्गन लॉ क्या करता है, union का साइन को intersection में कन्वर्ट कर देता है, और अगर intersection हो तो उसका साइन union हो जाता है, यानी साइन ऑपोजिट हो जाते हैं। या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है, यूनिवर्सल सेट में से जो भी गिवन आपको सेंटर में टर्म दी है उसको माइनस करना होता है। तो यहाँ पर हमने ए union बी कर दिया, और अगर intersection है तो मैंने यूनिवर्सल सेट में से उस ए intersection बी को माइनस कर दिया। और अगर आप इसको मजीद लिखना चाहो तो ऐसे लिख सकते हो कि x minus a करके इस तरीके से लिख सकते हो। और जब माइनस किया था आपने तो साइन क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो जैसे प्लस जो है वो माइनस में हो जाता है और माइनस प्लस में हो जाता है। तो सिमिलरली union भी हमारे पास किस में कन्वर्ट हो गया, intersection में कन्वर्ट हो गया। फिर नेक्स्ट में फिर से x minus B आ गया, तो देखिए ये सिंपल क्या हो गया, x minus B आ गया। फिर सिमिलरली जब नेक्स्ट वाले की बात करेंगे तो सारी बातें माइनस है, तो intersection फिर union में कन्वर्ट हो जाएगा। ये सिंपल से उसने बस तरीका बताया कैसे कर सकते हैं, और बाद में उसने उसका थोड़ा सा प्रूफ दे दिया कि ये क्या होता है। अब नेक्स्ट एक बात याद रखिएगा हमेशा ऑर्डर पेयर की, ऑर्डर पेयर को इस तरीके से लिखा जाता है, ए कोमा बी, ये फर्स्ट एलिमेंट होता है और ये हमेशा सेकंड एलिमेंट होता है। ये एक प्रॉपर्टी है ऑर्डर पेयर की कि अगर ए बी बराबर है सी डी के तो हमेशा फर्स्ट वाला एलिमेंट नेक्स्ट वाले के फर्स्ट के बराबर होता है और सेकंड वाला हमेशा सेकंड वाले ऑर्डर पेयर के बराबर होता है। इसलिए उसने लिखा है कि A is equal to C and B is equal to D। ये बस उसने समझाने के लिए एक प्रॉपर्टी लिखी है, नीचे इसका प्रूफ भी दे दिया कि कैसे होता है। बट ये चीज बिल्कुल बेसिक है, ये आप लोग पहले पढ़ के भी आ चुके होंगे बहुत बार, बिल्कुल बेसिक सी बात है।
बट आपको ये चीज असल में रिमाइंड करवा रही हूँ मैं आपको, आपको अपनी पिछली बातों को माइंड में लाना है, उसको आपने भूलना नहीं है। नेक्स्ट में है कि we thus notice the order in which the elements are written is important in as much as A B is not same as B A। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि कोई भी दो ऑर्डर पेयर बराबर नहीं होते। अगर कोई कहे कि दो ऑर्डर पेयर बराबर हैं तो तब वो साथ हमेशा कंडीशन लगाएगा कि ए इक्वल्स टू बी है, यानी कोई भी दो ऑर्डर पेयर इक्वल नहीं होते, वो इक्वल तब होते हैं जब उसके एलिमेंट्स इक्वल हों, यानी A is equals to B हो। तो याद रखिएगा sets इक्वल हो सकते हैं कि ए बी और बी ए, इसका मतलब सेम है, अभी हमने सेट में पढ़ा था, बट ऑर्डर पेयर में ये कंडीशन हमारी सेटिस्फाई नहीं करती हुई थी। तो दो sets हमारे पास क्या होते हैं, सेम हो सकते हैं, बेशक उनकी तरतीब आगे पीछे हो, हमें कोई मसला नहीं है, लेकिन ऑर्डर पेयर में हमें मसला होता है, कोई भी दो ऑर्डर पेयर की पोजीशन अगर अदला बदली कर दी जाए तो वो कभी भी इक्वल नहीं होते। फिर अब उसके बाद उसने नेक्स्ट में कुछ रिलेशन की बात बता दिया है कि रिलेशन क्या होता है, या इसको मोस्टली जगह पर बाइनरी रिलेशन भी कहा जाता है। तो ये आप लोग पहले पढ़ के आए होंगे कि कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है। Cartesian product is the product of the two sets, यानी दो sets की मल्टीप्लिकेशन हमारे पास क्या कहलाती है, दो sets की मल्टीप्लिकेशन सिंपल हमारे पास कार्टेशियन प्रोडक्ट कहलाती है। तो अगर आपके पास दो sets ए बी गिवन है तो आपने सिंपल उसको मल्टीप्लाई कर दिया ए क्रॉस बी करके, तो ए क्रॉस बी बराबर हो जाएगा A B such that A A से बिलोंग करता है, बी बी से बिलोंग करता है। फॉर एग्जांपल ए अगर मेरे पास 1 2 है, बी मेरे पास 3 4 5 है, तो कार्टेशियन प्रोडक्ट में आपने ए को बी से मल्टीप्लाई करना होता है। तो इसके लिए आपने फर्स्ट एलिमेंट को फिक्स कर दिया और 1 को 3 से मल्टीप्लाई किया, देखिए 1, 3 आ गया। फिर 1 को 4 से मल्टीप्लाई किया तो 1, 4 आ गया। फिर 1 को 5 से मल्टीप्लाई किया 1, 5 आ गया। फिर 1 को छोड़ देना है, अब 2 की बारी है, 2 को 3 के साथ करना है, 2 को 4 के साथ और 2 को 5 के साथ। तो इस तरीके से हम कार्टेशियन प्रोडक्ट कर सकते हैं। फिर उसने बी क्रॉस ए करके भी बता दिया। फिर उसने एंड में अहम बात बताई कि A cross B may not be equals to B cross A, यानी दो हमारे पास जो कार्टेशियन प्रोडक्ट होते हैं वो बराबर नहीं होते हैं। जैसे आप लोगों ने फिजिक्स में पढ़ा था क्रॉस प्रोडक्ट कि कोई से भी दो क्रॉस प्रोडक्ट इक्वल नहीं होते वहां पर, लेकिन ये कंडीशन थी कि जब नेगेटिव हो तब इक्वल हो जाते हैं, बट ये क्योंकि मैथमेटिक्स है इसमें ऑर्डर पेयर में ऐसे कोई कंडीशन नेगेटिव वाली होल्ड नहीं करती, कोई सेटिस्फाई नहीं करती, तो इस वजह से वो हमारे पास क्या हो जाएंगे, वो sets बराबर में नहीं आएंगे।